आज हम बनाएंगे स्प्राउटेड मूग की करी बहुत हेल्दी और इजी रेसिपी है तो यहाँ पर मैंने एक कप स्प्राउटेड मूग लिये और नट सोप किये हुए है और मिक्सर जार में हमें आधा कप फ्रेश कोकोनट लेना है उसमें एक टमाटर एड़ करना है उसके बाद आधा चमच रेड़ चिली पाउडर मैंने एड़ किया है और यह हमें विदाउट वाटर ग्राइन करना है आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने पेस्ट बनाई है कड़ाई में टूटी स्पून ओईल लिया है उसमें आधा चमच सरसो, आधा चमच जीरा, पींच ओप हिंग आड़ किया है हाप टी स्पून टर्मनिक पाउडर और स्प्राइवटेड मूग आड़ करना है यह लो फ्लेम पे 2-3 मिलिट तक अच्छे से सौटे करना है उसके बाद एक कप पानी आड़ किया है मैंने और बॉइल आने के बाद हमें ग्रैंडर मिक्स्च और इसमें आड़ करना है अच्छे से मीक्स करना है और अब उसमें आधा चमच रेड़ चिली पाउडर एक चमच यहाँ पर मैंने गोड़ा मसाल यूज किया आप गरो मसाल भी यूज कर सकते हैं वन टीस्पून जागरी गूड डाला है उसमें और हमें अच्छे से मीक्स करना है आप देख सकते हो मैंने अच्छे से मीक्स करके लिया है इसमें थोड़ा पानी आड़ करके मीक्स किया है टेस्ट के लिए salt अड़ गिया है और 3-4 मिनिट के लिए ये cook किया है आप देख सकते हैं ये अच्छे से ये cover किरके मैंने 4 या 5 मिनिट के लिए अच्छे से cook किया है आप देख सकते हो यहाँ पर परफेक्ट cook हो गया है और हमारी healthy and tasty sprouted milk curry ready है या आप rice या चपाती रोटी के साथ serve कर सकते हो तो यह वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो like क्लिद कीजिए और नई recipes के लिए चैनल को subscribe कीजिए thank you